हाई फ्रेंज मैं आम सूरिया है और आप देख रहे हैं बॉलिवोड क्रेजी आज मैं बात करूंगा रॉक अन्टू के रिव्यू के बारे में जितने भी रिव्यू अभी तक सामने आया है चाहे वो क्रिटिक्स के हो या ओडियन्स के है वो मैं आपको जोर बताऊंगा रॉक इसके बाद जो भी रिव्यू के वह मैं बता आउंगा और अपको बता दूँ मैंने इस फील्म अब तक देखी नहीं है तो इसलिए मत मान के छिली कि मैंने देखी तो मेरा आप बहुत बढ़ना यह ओडियन्स का अप तक रहा है इस फिल्म को लेकर तो असके बाद हम जो तो इस फ्लिम में है फरान अक्तर आधिप्ते का रोल प्लेकर है जो उसके लावब अर्जुन रामपल है पूरब कोली है प्राची दिस्टाई है शद्धा कपूर है शशांक अरोरा है तो कुछ नए इस फ्लिम में देखा होगा बहुत अच्छा करेक्टर की आशिकी टू में देखा होगा तो यह दो करेक्टर नए आया है शद्धा कपूर इस फिल्म में जिया शर्मा का रोल प्लेकर रही है और आप काफी हद तक करेक्टर से जुबरू हो अगर आपने रोक-उन देखी है तो अगर नहीं देखी फिल्म में बता दू सिंगर्स बहुत रहते फरानक दो कि यह सरह का फंकि या यूद्फ फूल समय मतलब गाना गार शिए ऑन घंग करें लासिकल संग करें इस लासुन के पिता का सपना रहता है और कहीं कहीं नक्यू उसके वज़े से श्रद्य को को वह अच्छा नहीं लगता है शदरकफल खुलना चाहती लाइफ में लाइफ जरना चाहती है अपने उट्अप में नॉत इस पे बंदी देती है वह रहता हुए नॉत रहते हैं और भुद्त बन चाहती है कि मैं अपने इस हिसाब लाजम होता है एक जो एक craziness होता है जब ग्रूप मिलता है आपके दोस्त भी कभी मिलते होंगे तो वह एक दिख रहा था रॉकॉर्ण में और रॉकॉर्ण 2 में उसकी थोड़ी से कमी लगी है मतल़ इंट्रॉड़क्शन के एक पर इंट्रॉड़क्शन जो होता है जो मिलते ह उसमें थोड़ी से कमी है एक क्रिटिक्स का मानना है लेकिन उसके बाद मिलते हैं और कहीं न कहीं स्चोरी की थीम में बताते हैं तो बेसिक थीम जो अभी तक पता चली है वह यह है कि रॉकॉर्ण 2 के रॉकॉर्ण के वर्क कहीं न कहीं किसी बंदे की दैथ हो जाती है यह एक कंसर्ट के टाइम पर तो उसका जिम्मेदार जो फरानकतर वह खुद को मानते हैं उसके बार म्यूजिक से अपना पता काट लेते हैं हर जगी से दूर हो जाते हैं रिकल से लाइफ जीते हैं मतलब नौर्डिस के किसी गावां में जाके अपनी अलग ही जिने लगते हैं ना कि तिल-तिल मरे या पल-पल मरे तो उसी के वजह से वापस जुगाड करके सब मिलने का ट्रय करते हैं मिलते हैं वापस मैजिक ग्रूप रिफॉर्म होता हैं और कहना कहीं उसी वक्त शद्धा कपूर भी मिलती है इस बैंड में फिर शामिल होती है इस के बार से जो जलन मुजजिक का film है तु इसका मतलब मुखिक रहे गा पूरा पर तो बदा उसका तामिंग सब्सक्राइब दोस्तों मिलते हैं और कहिना कि जो जर्नी चाल होती है वही पुरी फिल्म फॉलो करती दो गंटा-बाइस मैड की थोड़ी जो नॉर्मल फिल्म आज कर हम देखते हूं दो गंटा-बाइस मैड को जादा नहीं है और फिल्म की जो आप स्टोरी की बात करता हू नहीं चीजे देखने को मिलिया तो मिक्स अभी तक ऑदिया है और तो इस तरह का मिक्स रिस्पाउंस और अभी तक आहरा है और तो यह सब चीजे हैं जो बेसिक चीज़ मुझे अभी तक इस फिल्म के बारे में ragion के बारे में इस फिल्म का music जरूर टेच किया है लोगों को लिकिन जो खलबली मचा दी थी लोकowan की music ने उस level तक नहीं पहुचा पाए है ये एक फिल्येट कहा है काहला सकते हैं दो फिर एक ये चीज़ें कि यह ओडियन्स कनेक्ट होगी मैं यह नहीं कहां बनती है एक बैंड की टीम म्यूजिकली फिल्म परफॉर्म करते हैं बैंड सब एक यूथफुलनेस आता है ऐसे फिल्म में कम बनती है और इसलिए फिल्म एक सोशल मेसेज देने के लिए बहुत अची फिल्म है जहां तक पर आपको फरान अकतर दिखेंगे अर्जुन रामपाल दिखेंगे इसे गाया है सिद्धार्थ शंकर ने गाया है उसके लावा इस फिल्म के और जो गाने है आई तिक तेरा मेरा दिल है और कई सब नव गाने है वह भी सब अच्छे है जहां तर पता चला है मतलब मैंने पुरे गाने को धाइस चार की रेटिंग दी है धाइस चार से स्टेन स्टार तकी तो मुजिक अच्छा है संकर एसान लोगा मुजिक में कोई कमी नहीं पॉइंट नहीं उठाने वाला क्योंकि मुजिकली फिल्म पहली भी अच्छी थी यह चीज़े थोड़ी बहुत आगे प करें नहीं कि तो रौक टू से बहुत जरों अव्मीदे है औरियोंस को कि इसका जो सीख्वल करीबन करीबन आठ साल बारा को तो रौक उनकर जो एक बज है अफकोस अंदर था आफकोस एक डिल में था कि रौक उन्टू होगी किस तरह उसे होगी कैसी होगी एक्टर ने को मानना है अभी तक का जिस तरह से आगे क्रिटेक्स के रिस्पॉंस आएंगे वह आपको जरूर बताऊंगा और इस आप से अभी तक लग रहा है उवर और तो इसका कलेक्चण जो होगा करीबन करीबन चे से साथ कोड़े तक पकड़ सकते हैं पहले दिन का क्यूंकि दो फिल्में और रिलीज हो रही है साथ में आपको पता ही है तीसरे हफ़ते में शिवाय और एविल है मुश्किल यह दुनों फिल्म में इसको जरूर टकर देगी रॉक-उन-टू को और तो इसलिए एक करी चुनोती है रॉक-उन-टू को बतलब सिनिमा परदर पर यह आपको बता दो 2000 स्क्रीन पर रिलीज होगी इंडिया में तो एक स्क्रीन तो बड़ा है इस फिल्म का फिल्म का फिल्म थोड़ी से लेंदी है दो गहंटा बाइस मेरी की लेकिन जो स्टोरी की बार जैसे कि म मुजिकल जैनर है और मैं यही कोशिश करता हूं यह कोशिश मतलब यह फिल्म जरूर चलेगी और ऑडियन जरूर पसंद करेगी कि थोड़ी से हटके फिल्म में आजकल की जो नॉर्मल फिल्म हो रही है लोग प्यार मौब उस थोड़ा सा हटके थोड़ा मुजिकल टेचिस यहां तक अभी तक देखें मैंने ट्रेलर गाने में तो जिस अबसे और फिल्म का और भी इस पॉण्स हैंगे वह आपको बताता है और आपके कुछ सुजा होंगे तो आपके कुछ सवाल होंगे तो आप बेजी चक पूछ सकते है और आप कितने साइड विडियों से आप मुझे जोड़ बताईये चली तक तक के लिए इतना ही गाऊंगा बाइबाई